Hello everyone, I am Som Somdaiya. So दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ रंगों के इस त्यौहार होली पर कुछ अटपटे english sentences जो हम होली के दिन या फिर होली से अगला दिन जो हम धुलंडी कहते हैं उस दिन हम यूज़ करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। रंगों का खेल है। Holi is a game of colours. Next sentence है, इस दिन हम शाम को होलिका जलाते हैं। तो होलिका को हम बोनफायर कहते हैं। On this day we light bonfire in evening. Next sentence, मैं कच्चे रंग से होली खेलना पसंद करता हूँ। दोस्तों, कच्चे और पक्के रंग होते हैं। कच्चे रंगों को हम सॉफ्ट कलर्स बोलते हैं और पक्के रंग को हम सॉलिड कलर या फिर हार्ड कलर बोलते हैं। सो, इसको हम english में कहेंगे I prefer to play Holi with soft colours. Let's have a look at the next sentence. हमें पक्का रंग नहीं लगाना चाहिए। We should not apply solid colour. और इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं we should not use solid colour. Next sentence, मुझे पानी के गुब्बारे फेंकने में मज़ा आता है। पानी के गुब्बारों को हम वाटर बैलून्स भी बोल सकते हैं और वाटर बॉम्ब्स भी बोल सकते हैं। So I enjoy throwing water bombs. Next sentence, Holi खेलने के लिए सभी फटे पुराने कपड़े पहनते हैं। So everybody wears worn out clothes to play Holi. Next sentence, आपका चेहरा, सॉरी, उसका चेहरा रंगों से सना हुआ था। His face was smeared with colours. Smeared मतलब सना हुआ था। देखना कहीं मेरी आंखों में रंग ना चला जाए। Look don't get colour into my eyes. Look don't get colour into my eyes. Next sentence है, कुछ लोग इस दिन भांग भी पीते हैं। भांग को हम हेम्प बोलते हैं। Some person consume hemp on this day. Next sentence है, भांग पीना एक तरह का नशा है। Consuming hemp is a type of addiction. Next sentence, उसने भांग पी रखी है। He has consumed hemp. Next sentence, क्या आपने कभी भांग पी है? Have you ever consumed hemp. Next sentence is, आप मुझे सिर्फ गुलाल लगा सकते हैं। गुलाल को हम कलर पाउडर बोलते हैं। You can smear only colour powder to me. ठीक है। सो नेक्स्ट सेंटेंस है, कोई पक्का रंग नहीं लगाएगा। Nobody will smear solid colour. ठीक है, लगाना के लिए हम स्मीयर यूज़ कर सकते हैं और यूज़ भी कह सकते हैं। Nobody will use solid colour. Next sentence है, रंग से मुझे एलर्जी होती है। Colour causes allergy to me. Colour causes allergy to me. यहाँ पे कलर का मतलब कलर पाउडर होता है।
बुरा ना मानो होली। Don't get offended, it's Holi. Don't get offended, it's Holi. मैंने मेरी भाभी के चेहरे को बुरी तरह से रंग दिया था। I coloured my sister in law's face रफली। I coloured my sister in law's face रफली। भाभी को हम सिस्टर इन लॉ बोलते हैं। होली के दिन हमें बड़ी, अ, होली के दिन हमें छोटी-छोटी बातों पर लड़ना नहीं चाहिए। On this day of Holi we should not fall out on tribes. We should not fall out on tribes. Tribes होती है छोटी-छोटी, अ, बातों पे, छोटे-छोटे झगड़ों पे। अ, इस दिन सब कुछ चलता है। Everything is okay on this day. Everything is okay on this day. Ravi ने मुझे पूरी तरह से भिगो दिया। Ravi drenched me to the skin. Ravi drenched me to the skin. So दोस्तों ये थे 20 sentences. और आपने एक चीज़ नोटिस की हो, इसके अंदर 550, 540, अ, 530 से शुरू होकर 550 तक थे। तो ये 550 ही क्यों रखा? क्योंकि दोस्तों, आ, हमारा फेसबुक पे पेज है द Rural Fight और डैश english especial, उसके ऊपर हम डेली 10 sentences डालते हैं और आज हमने 530 से 550 तक सेंटेंस डाले हैं। तो ये उसी सीरीज़ का हिस्सा था। और यदि आप भी डेली बेसिस पे 10 sentences सीखना चाहते हो तो आप हमारे फेसबुक पेज पे आइए और उसको फॉलो कर लें और आपको डेली 10 sentences मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। By the time be happy, keep smiling, take care, happy holi.